फ्रेंड्स, मैं Sanjay Kumar ईएसपी में आप सभी का स्वागत करता हूं। मैं आशा करता हूं कि आप सब स्वस्थ होंगे। दोस्तों, आज मैं मध्यकालीन भारतीय इतिहास के प्रमुख स्रोत की बात करूंगा। पिछले दिन हमने मध्यकालीन भारतीय इतिहास की पाठ्यक्रम की चर्चा की थी। जो स्टूडेंट अभी तक उस लेक्चर को नहीं देखे हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया गया है, वहां से आप देख सकते हैं, जिससे आपको भी मध्यकालीन भारतीय इतिहास पढ़ने की स्ट्रेटजी पता चल सके और आने वाले लेक्चर को आसानी से समझ सकें। तो चलिए दोस्तों, बिना देरी किए अपने सेशन को स्टार्ट करते हैं। हम सबसे पहले बात करते हैं ऐतिहासिक स्रोत की। मध्यकालीन भारतीय इतिहास के स्रोत के रूप में सबसे पहले हम देखेंगे ऐतिहासिक स्रोत होते क्या हैं, किन्हें कहा जाता है ऐतिहासिक स्रोत। ऐतिहासिक स्रोत बीते हुए युगों की घटनाओं के संबंध में जानकारी देने वाले साधन होते हैं। अब ऐतिहासिक स्रोत कई टाइप के होते हैं, लेकिन प्रमुख रूप से पुरातात्विक स्रोत और साहित्यिक स्रोत पर ज़्यादा जोर दिया जाता है। पुरातात्विक स्रोत मध्यकालीन भारत के इतिहास के अध्ययन के लिए मौलिक स्रोत साहित्यिक स्रोत ही माने जाते हैं। प्राचीन काल में भारत में क्रमबद्ध इतिहास लिखने की परंपरा विकसित नहीं हुई थी। भारत में इसे विकसित करने का श्रेय तुर्कों और मुगलों को प्राप्त है। इतिहास लेखन में मुस्लिम सुल्तान और उलेमा रुचि रखते थे। अब यहाँ एक शब्द आया है उलेमा। उलेमा क्या है? इस्लाम के धार्मिक ज्ञान के संरक्षक कहलाते थे उलेमा। मुस्लिम इतिहासकारों ने सुल्तान और उनकी भारतीय विजयों का विस्तृत विवरण दिया है। साहित्यिक स्रोतों के अतिरिक्त मध्यकालीन भारत में विदेशी यात्रियों की यात्रा वृत्तांत, शिक्षित सुल्तानों की आत्मकथा, विजय अभियानों के बाद स्थापित विजय स्मारक, विजय स्तंभ आदि ऐतिहासिक स्रोतों से भी मध्यकालीन भारतीय इतिहास की पर्याप्त जानकारी मिलती है। तो दोस्तों, मध्यकालीन भारतीय इतिहास के स्रोत के रूप में हमें मुस्लिम सुल्तान और उलेमा के द्वारा लिखी गई जो विवरण हैं, रचनाएं हैं, उन उनके माध्यम से हमें काफ़ी कुछ जानकारी मध्यकालीन भारतीय इतिहास के रूप में मिलती है। सल्तनत काल में फारसी और अरबी पुस्तकों की रचना की गई, जिनमें सल्तनत कालीन इतिहास और कालक्रम की पर्याप्त जानकारी मिलती है। अब दोस्तों, कुछ महत्वपूर्ण शब्दावली हैं जिनसे रूबरू होना अति आवश्यक है।
अगर हम बात करें अनसाब की, तो जब इस्लाम धर्म जब इस्लाम धर्म का उदय नहीं हुआ था उससे पूर्व अरबों के बीच वंशावलियाँ लिखने की परंपरा शुरू हो चुकी थी। अब वंशावली क्या होता है? किसी वंश के लोगों की काल क्रमानुगत सूची होती है, इसे वंशावली कहते हैं। दूसरा शब्द शब्द आता है यस्मा उल रिजाल। यस्मा उल रिजाल अरबों ने इस प्रकार की एक नई श्रेणी की रचनाएं प्रस्तुत की जिसमें विभिन्न व्यक्तियों के संबंध में संक्षिप्त जीवन वृत्तांत संकलित था। यानी कि उस समय के जो लोग महत्वपूर्ण व्यक्ति हुआ करते थे उनके जीवन को ले उनके जीवन का वृत्तांत को संकलित किया करते थे लोग, जिससे आगे आने वाली पीढ़ी उनसे प्रेरणा पा सके। अब हम बात करते हैं तीसरे नंबर पर है सीरत। सीरत क्या होता है? तो हज़रत मोहम्मद साहब की जीवनियों का यह एक संकलन है जिनके माध्यम से हम हज़रत मोहम्मद साहब की जीवनी के बारे में बहुत कुछ सीखते हैं। अब चौथा नंबर आता है मगाजी। मगाजी दोस्तों क्या है? इसमें युद्धों के वृत्तांत को संकलित किया गया है। जितने भी युद्ध हुए उस, उस समय हुए थे उनको संकलित कर दिया गया और उसको एक शब्द दिया गया मगाजी। पांचवें नंबर पर आते हैं तबकात। विभिन्न समुदायों के संबंध में ऐतिहासिक जानकारी प्रस्तुत की गई है इसमें और इस शब्द को तबकात कहते हैं। अब बात करते हैं मनाकिब एवं फजाइल। मध्यकालीन प्रशस्तियों के लिए इन शब्द का प्रयोग किया गया है। हालांकि प्रशस्तियों की परंपरा प्राचीन काल से ही थी। प्रशस्तियों में सबसे महत्वपूर्ण बदरुद्दीन, इन्हें बद्र ए चाच भी कहा जाता है, के द्वारा रचित शाहनामा है जो मोहम्मद बिन तुगलक को समर्पित है। अब बदरुद्दीन चाच मोहम्मद बिन तुगलक के दरबारी कवि हुआ करते थे। बदरुद्दीन चाच की रचनाओं में दीवान ए चाच तथा शाहनामा बहुत ही महत्वपूर्ण है। अब दोस्तों बात करते हैं नैतिक उपदेश प्रदान करने वाली रचनाओं में सर्वप्रथम शम्से सिराज अफीफ की तारीख ए फिरोज शाही है। इसमें फिरोज शाह तुगलक के शासनकाल का विस्तृत वर्णन मिलता है। अब हम जानेंगे दोस्तों मध्यकालीन भारतीय इतिहास जानने के प्रमुख स्रोत कौन-कौन से हैं।
यदि हम इस स्रोत की बात करें तो इसे चार भागों में हम बांट सकते हैं। पहला है संतलतकालीन प्रमुख ऐतिहासिक स्रोत, दूसरा है विदेशी यात्रियों का विवरण, तीसरा है मुगल कालीन प्रमुख ऐतिहासिक स्रोत, चौथा है मुगल कालीन यूरोपीय यात्रियों का विवरण। अगर हम संतलतकालीन प्रमुख ऐतिहासिक स्रोत की बात करें तो इसमें दो स्रोत आते हैं, साहित्यिक स्रोत और पुरातात्विक स्रोत। पुरातात्विक स्रोत एवं साहित्यिक स्रोत। साहित्यिक स्रोत में उदाहरण के लिए तहकीक ए हिंद, जिसे किताब किताबुल हिंद भी बोला जाता है, अलबरूनी की चचनामा, ताज उल मासिर आदि ग्रंथों की हम लोग रचना आदि रचनाओं का हम लोग अध्ययन विस्तार से नेक्स्ट डे करेंगे। अगर संतलतकालीन प्रमुख ऐतिहासिक स्रोत के रूप में पुरातात्विक स्रोत पर नज़र डालें तो उदाहरण के लिए कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा बनवाया गया कुव्वत उल इस्लाम मस्जिद जो महरौली दिल्ली में स्थित है, अढ़ाई दिन का झोपड़ा जो अजमेर राजस्थान में स्थित है, कुतुब मीनार जो दिल्ली में स्थित है। इन सब का डिटेल हम लोग पढ़ेंगे आगे आने वाले वीडियो में। अब हम बात करते हैं विदेशी यात्रियों के विवरण की। इनके द्वारा भी कई यात्रा वृत्तांत हम लोगों को पढ़ने को मिलते हैं, जिनके माध्यम से हम मध्यकालीन भारतीय इतिहास के बारे में डिटेल से जान सकते हैं। वैसे तो विदेशी यात्री बहुत लोग आए थे, लेकिन Al Biruni, Ibn Battuta, Marco Polo, Abdul Razzaq आदि इन लोगों को डिटेल में पढ़ना हम लोगों के लिए ज़रूरी है, क्योंकि इनसे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन एग्जाम में देखने को मिलते ही हैं। अब तीसरे नंबर पर बात करते हैं मुगलकालीन प्रमुख ऐतिहासिक स्रोत की। यह भी दो भागों में बांटा गया है, साहित्यिक स्रोत साहित्यिक स्रोत और पुरातात्विक स्रोत में। साहित्यिक स्रोत की बात करें तो तुजुक ए बाबरी, जिसे बाबरनामा भी बोला जाता है, हुमायूं नामा, तारीख ए शेरशाही, तबकात ए अकबरी, अकबरनामा, तुजुक ए जहांगीरी, शाहजहां एवं औरंगजेब कालीन रचनाएं, इन सब के माध्यम से भी हमें मध्यकालीन भारतीय इतिहास के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलता है। यदि हम मुगलकालीन पुरातात्विक साक्ष्य की बात करें तो शेरशाह सूरी का मकबरा जो बिहार के सासाराम में स्थित है, हुमायूं का मकबरा, ताजमहल आदि का भी हम लोग डिटेल से अध्ययन करेंगे। यदि हम अब चौथे नंबर पर आते हैं मुगलकालीन यूरोपीय यात्रियों का विवरण। इसमें हॉकिंस, टॉमस रो, इनके द्वारा भी कुछ वृत्तांत हैं जिनके माध्यम से भी मध्यकालीन भारतीय इतिहास के बारे में बहुत कुछ जानने को मिलता है।
आइए दोस्तों, अब बात करते हैं मध्यकालीन ऐतिहासिक रचना और उनके रचनाकार की। रचना और रचनाकार का अच्छे से रटना समझना ज़रूरी है, क्योंकि एग्ज़ाम में कोई ना कोई क्वेश्चन इससे पूछे ही जा रहे हैं। और मैं आशा करता हूं कि आप लोग इसे समझेंगे और याद करने की कोशिश भी करेंगे। मैं बाद में ट्रिक भी लेकर आऊँगा इसके लिए। सबसे पहले आता है चचनामा। चचनामा यह अरबी भाषा में लिखा गया है, लेकिन इसके रचनाकार जो हैं अभी तक ज्ञात नहीं हैं। इसकी विषय वस्तु है अरबों के सिंध विजय का विस्तृत उल्लेख इसमें किया गया है चचनामा में। दूसरा आता है तहकीक ए हिंद। इसे तारीख उल हिंद या किताबुल हिंद भी बोला जाता है। इसके रचनाकार अल बरूनी थे। इसमें भारतीय समाज और धार्मिक जीवन का विस्तृत वर्णन मिलता है। साथ ही भारत के, भारत देश में ज्ञान विज्ञान की विस्तृत व्याख्या भी इस पुस्तक में मिलती है। यदि हम तीसरे बुक की बात करें तो ताज उल मासिर, इसके रचनाकार सदरुद्दीन मोहम्मद हसन जी हैं। इसमें भारतीय शहरों, मेलों, उत्सवों, भारतीयों के मनोरंजन साधनों पर प्रकाश विस्तार से डाला गया है। यह काव्य यानी कि पद्य और गद्य दोनों रूप में लिखी गई है और यह अरबी एवं फारसी भाषाओं का एक अनूठा मिश्रण भी है। अब हम चौथा बुक की बात करते हैं, तबकात ए नासरी। इसके रचनाकार मिन्हाज उस सिराज हैं। इस रचना में इस्लाम के उदय से पूर्व के पैगंबरों का वर्णन और मुसलमानों का इतिहास भी वर्णित किया गया है। यदि हम अगले बुक की बात करें तो तारीख ए फिरोज शाही व फतवा ए जहांदारी है, जिसके रचनाकार जियाउद्दीन बरनी हैं। इसमें बलबन के सत्ता में आने से आरंभ होने वाली घटनाओं का विवरण मिलता है। आशा करता हूं कि दोस्तों आप लोगों को कुछ नया सीखने को मिल रहा होगा। यदि मिल रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें। अब आगे हम बात करते हैं तारीख ए फिरोज शाही की। तारीख ए फिरोज शाही की, इसके रचनाकार शमसे सिराज अफीफ हैं। इसमें फिरोज शाह तुगलक के काल की सभी महत्वपूर्ण घटनाओं का शुद्ध रूप से वर्णन किया गया है। अगले किताब की बात करते हैं तो फतूहात ए फिरोज शाही है। इसमें सुल्तान फिरोज शाह तुगलक की आत्मकथा है। यह आत्मकथा है और यह फिरोज शाह तुगलक के द्वारा लिखी गई है। इसमें फिरोज शाह तुगलक अपने को एक आदर्श मुसलमान शासक सिद्ध करने की कोशिश में लगा हुआ है। अब हम बात करते हैं सीरत ए फिरोज शाही की। इसके भी रचनाकार अज्ञात ही हैं।
फुतुह उस सलातीन, इसके रचनाकार ख्वाजा अब्दुल्लाह मलिक इसामी हैं। इसमें गजनी राज्य के उदय से लेकर बहमनी राज्य की संस्थापना तक की घटनाओं का विशुद्ध रूप से वर्णन किया गया है। अब हम आगे बात करते हैं कामिल उत तवारीख। इस पुस्तक के रचनाकार शेख अब्दुल हसन हैं। इसमें मोहम्मद गोरी की विजयों का वृत्तांत विस्तार से किया गया है। अगली पुस्तक की बात करते हैं तो तारीख ए सिंध या तारीख ए मासूमी, इसके रचनाकार मीर मोहम्मद मासूम हैं। इसमें अरबों के विजय से लेकर मुगल सम्राट अकबर के समय तक के सिंध का इतिहास का विस्तार से वर्णन देखने को मिलता है। तारीख ए यामनी, इसे किताब उल यामनी भी कहा जाता है। इसके रचनाकार उतबी हैं। यह मोहम्मद सॉरी महमूद गजनवी के शाही इतिहासकार भी थे। इसमें सुबुक्तगीन और महमूद गजनवी का 1020 ईस्वी तक का वर्णन वर्णित इतिहास मिलता है। अब हम बात करते हैं तारीख ए मसूदी एवं तारीख ए सुबुक्तगीन। इसके रचनाकार अबुल फजल मोहम्मद बिन हुसैन अल बैहाकी हैं। बहुत लंबा नाम है, इन्हें शॉर्टकट में अबुल फजल भी कहा जाता है। इन्हें पूर्वी श्री पेपियस की उपाधि भी प्राप्त है। इस पुस्तक में महमूद गजनवी के इतिहास, दरबार में जीवन की झलक, कर्मचारियों के षड्यंत्रों का विवरण विस्तार से मिलता है। बैहाकी महमूद गजनवी का एक शाही लेखक भी था। तारीख ए मुबारक शाही, तारीख ए मुबारक शाही, यहवा बिन अहमद सरहिंदी, याह्या बिन अहमद सरहिंदी इसके रचनाकार हैं। इसमें सैयद वंश के शासक मुबारक शाह को यह पुस्तक समर्पित किया गया है। अगली पुस्तक है किताब उल रेहला। यह बहुत बार एग्जाम में पूछा जा चुका है कि रेहला के रचनाकार कौन हैं। तो रेहला के रचनाकार इब्न बतूता हैं, जो मोरक्को, अफ्रीकी महाद्वीप का एक देश है मोरक्को, वहाँ के निवासी हैं। इसमें मोहम्मद बिन तुगलक के व्यक्तिगत जीवन, प्रशासन, सामाजिक जीवन आदि का विस्तार से उल्लेख मिलता है। अगली पुस्तक है जाफरनामा। जाफरनामा के रचनाकार हैं सारफ उद्दीन अली याजिद, इसमें अमीर तैमूर की आत्मकथा का वर्णन किया गया है। अगली पुस्तक है वाकिया ए मुस्ताकी और तारीख ए मुस्ताकी। इसके रचनाकार हैं शेख रिजाकुल्लाह। इस पुस्तक में लोदी और सूर्यवंश के अतिरिक्त मालवा और गुजरात के अफगान राजवंशों का विस्तार से वर्णन मिलता है। तारीख ए सलातीन ए अफगान, इस पुस्तक में इस पुस्तक के रचनाकार अहमद यादगार जी हैं। इसमें बहलोल लोदी से लेकर हेमू की मृत्यु तक की घटनाओं का वर्णन है। सम्राट हेमचंद्र विक्रमादित्य या हेमू, जो सन 1501 से पंद्रह ईस्वी तक रहे हैं, एक हिंदू राजा थे और इनके समय में दिल्ली सल्तनत, शेरशाह सूरी और मुगल, इन लोगों की होड़ मची थी कि दिल्ली पर कौन शासन करेगा। <coughs> सॉरी दोस्तों, इस अवधि के बीच में इन्होंने सोलहवीं शताब्दी में भारत पर राज किया था। अगली पुस्तक है मुखजान ए अफगानी। इसके रचनाकार नियामत उल्लाह हैं। इसमें लोधी वंश के शासकों के समय की घटनाओं का विस्तृत रूप से वर्णन मिलता है। अगली पुस्तक है अब अदाबुल अदाबुल हर्ब व सुआजत सुजाअत सॉरी इसके रचनाकार हैं फ़क्र मुदिब्बिर। फ़क्र मुदिब्बिर। मध्यकालीन इतिहास के लेखकों का थोड़ा नाम टेढ़ा है, आप लोग थोड़ा अच्छे से उच्चारण करिएगा। और इसमें यह जो पुस्तक है इल्तुतमिश को समर्पित है। अगली पुस्तक की बात करते हैं इंसाए माहरू। इंसाए माहरू की। यह तुगलक काल में मुल्तान के प्रांतपति थे एनुल मुल्क, उनके पत्रों का यह संकलन है इंसाए माहरू। अगला है रियाजुल इंसा। इसमें बहमनी सल्तनत के वजीर महमूद गावा के पत्रों का संकलन है। अगली पुस्तक है तारीख ए रसीदी। इसके रचनाकार मिर्जा हैदर हैं। यह कश्मीर का इतिहास जानने का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। रियाज ए सलातीन, इसके रचनाकार गुलाम हुसैन सलीम हैं। बंगाल का इतिहास जानने का एक बहुत ही महत्वपूर्ण स्रोत है रियाज ए सलातीन।
अब अगली पुस्तक की बात करते हैं तो यह है रज राजतरंगिणी। इसके रचनाकार कल्हण हैं। यह भी एग्जाम में बहुत बार पूछा गया है। राजतरंगिणी में कश्मीर का इतिहास विस्तार से वर्णित है। अगली पुस्तक है गोडवहो। इसके रचनाकार वाक्यपति हैं। इसमें कन्नौज के शासक यशोवर्मन के बारे में जानकारी विस्तार से मिलती है। रामचरितमानस वह रामचरितमानस नहीं है कि जो जिसके रचनाकार तुलसीदास थे। इसके रचनाकार हैं संधाकर नंदी। इसमें पाल वंश के शासक रामपाल के जीवन के संबंध में चर्चा की मिलती है। अगली बुक है तारीख ए शेरशाही। इसके रचनाकार हैं अब्बास खां शेरवानी। इसमें शेरशाह के शासन और प्रशासनिक कार्यों की जानकारी मिलती है और यह अकबर के सम्राट अकबर के आदेश पर ही उनके दरबार में लिखी गई पुस्तक थी। अकबरनामा, इसके रचनाकार अबुल फजल हैं। अकबरनामा तीन भागों में देख सकते हैं। पहले भाग में अकबर के पूर्वगामी शासकों का इतिहास का वर्णन मिलता है। इसके दूसरे खंड में अकबर के शासनकाल की प्रमुख घटनाएं क्या थीं उसका वर्णन मिलता है। तीसरा खंड है आईने ए अकबरी, जिसमें अकबर के द्वारा सम्राट अकबर के द्वारा प्रतिपादित शासन प्रणाली, कानून कैसे थे, नियम कैसे थे आदि की जानकारी हमको मिलती है। नुस्खा ए दिलकुश, इसके रचनाकार भीमसेन हैं। इसमें औरंगजेब कालीन दक्षिण भारत के इतिहास का वर्णन मिलता है और साथ ही साथ मुगल मराठा संघर्ष का भी वर्णन इसमें मिलता है। बल्लाल चरित, बल्लाल चरित के रचनाकार हैं आनंद भट्ट और इस पुस्तक में बंगाल के सेन वंश का विस्तार से वर्णन मिलता है। पृथ्वीराज रासो, पृथ्वीराज रासो के रचनाकार हैं चंद्र बरदाई। इस पुस्तक में पृथ्वीराज चौहान, जिन्हें पृथ्वीराज तृतीय के नाम से भी जाना जाता है, उनके जीवन का विस्तार से वर्णन मिलता है तथा संग संयोगिता संग उनके प्रेम का वर्णन एवं मोहम्मद गोरी द्वारा पृथ्वीराज चौहान को बंदी बनाकर गजनी ले जाने तथा शब्दभेदी बाण द्वारा गौरी को मारने का विस्तार से वर्णन मिलता है। अगली पुस्तक है पादशाह नामा। इसके रचनाकार मोहम्मद अमीन कजावनी, अब्दुल हामिद लाहौरी, मोहम्मद वारिस हैं। इसमें शाहजहाँ के काल के इतिहास का विस्तार से वर्णन मिलता है।
अब हम बात करते हैं अमीर खुसरो। अमीर खुसरो जिन्हें तूती ए हिंद भी बोला जाता है, इनकी प्रमुख रचनाएं हैं इनकी प्रमुख रचनाएं हैं किरान उस सदायन, मिफ्ताह उल फुतूह, खजायन उल फुतूह, आसिका, नूह सिपिहर, तुगलकनामा, एजाज ए सुखरनी, एजाज ए सुखरवी। ये इनकी अमीर खुसरो की महत्वपूर्ण रचनाएं हैं। अब दोस्तों नेक्स्ट डे हम लोग पढ़ेंगे कुछ रचनाकारों का विस्तार से वर्णन, जिसमें अलबरूनी, हसन निजामी, मिन्हाज उस सिराज, जियाउद्दीन बरनी, ख्वाजा अब्दुल्लाह मलिक इसामी, इब्न बतूता, अमीर खुसरो, ये लोग कौन थे, इनकी रचनाएं क्या थी और इनका जो है भारत में सामाजिक और सांस्कृतिक ज्ञान विज्ञान का देखने समझने का नज़रिया इन लोगों का कैसा था, ये सब विस्तार से नेक्स्ट डे में पढ़ाया जाएगा। तो दोस्तों आज के वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ कि आप लोगों को आज का ये वीडियो समझ में आया होगा, मज़ा आया होगा। दोस्तों यदि आपको इसकी पीडीएफ चाहिए तो नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया हुआ है, आप वहां से जुड़कर पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं। जिन्होंने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज़ पहले सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और वीडियो को लाइक एवं शेयर करना ना भूलें और कमेंट बॉक्स में अपना कमेंट अवश्य करें कि आपको ये वीडियो कैसी लगी। मेरे वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. नमस्कार दोस्तों।